हलो फ्रेंड्स मैं हूँ शालेनी मेरी कीजन में आपका स्वागत है आज मैं आपको सूजी की उत्पम बना के बताऊंगी आज आप मेरी रेस्पी में देखेंगे कि मैंने आपको दो तरीके से उत्पम बना के बताया है इसको बनाना आसान है और एक खाने में टेश्टी होते हैं तो चलिए आज हम देखते हैं कि उत्पम घर में कैसे बनता है और अगर आपको मेरे उत्पम की रेस्पी अच्छी लगे तो रेस्पी को लाइक और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूल है सूजी की उत्पम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है 1.5 कप सूजी और अगर आप बेट के हिसाब से देखेंगे तो यह 1.500 ग्राम सूजी है बारिक कटा हुआ हरा धनिया बारिक कटा हुआ प्याज यहाँ पर मैंने एक बड़े साइस का प्याज लिया है प्याज को मैंने बारिक बारिक चॉप कर लिया है, बारिक कटा हुआ टमाटर, टमाटर भी मैंने बड़े साइज करिया है, उसको मैंने बारिक चॉप कर लिया है, 100 ग्राम दही, और अगर कप के हिसाब से देखेंगे तो आप एक कप मैंने यहाँ पर दही लिया है, पाथ चम यहां पर मैंने यह बारिक वाली सूजी लिए है, दही डालेंगे, डाल कर हम अच्छे से मिक्स करेंगे, यह देखिए आप सूजी दही अच्छे से मिक्स हो गया है, अब हम इसमें पानी डालेंगे, तो पानी आप पूरा न डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें, मैंने य जरुवत के हिसाब से गोल में मिलाएंगे तो सूजी को हम 15 मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देते हैं 15 मिनट हो गए हैं बैटर हमारा फूल गया है तो अब हम इसको चेक करते हैं कि यह देखिया बैटर हमारा थोड़ा सा थिक है तो हम इसमें थोड़ा पानी और अड़ करेंगे डाल कर हम अच्छ credit करेंगे 기-, को हमें जयदा पतला नहीं रखना है यह देखिया आप यहां पर बै चेक की केस स कंसें से को देख सकते हैं हमें इस तरीके का सूजी का बैटर त तो आप चाहे तो पैन में भी उत्पम बना सकते हैं तो हम गैस को अन करेंगे तबे पे हम एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को हम इस तरीके से फेला देंगे तब हमारा अच्छे से गरम हो गया है अब हम तबे पे बैटर डालेंगे तो एक चम्मच की सहायता से हम बैटर को इस तरीके से तबे पे डालेंगे और इसको हम हल्का सा फेला देंगे मैं यहाए पर छोटे-छोटे उत्मच बना रहे हूँ आपको जितने साइस के पसंदऺ आप बना सकते हैं थोड़ी सी हम उबपर से प्यास डालेंगे टमाटर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और थोड़ा सा हम नमक डालेंगे ध्यान रहे हमने बेटर में भी नमक डाला था इसलिए नमक आप थोड़ा सा ही यूज़ करें और एक स्पेचुला की सहायता से हम उपर से इस तरीके से प्रेस करेंगे जिससे की सबजिया हमारी बेटर में अच्छे से चिपक जाएं जब हमारा उत्पम नीचे से सीख जाएगा तब हम इसको पल्टेंगे जब यह उत्पम उपर से सीख जाता है तो इसका कलर चेंज हो जाता है आप हम उत्पम को पल्टेंगे आप यहां देख रहे होंगे कि कलर चेंज होने लगा है और इसी तरीके से दूसरी तरफ भी उत्पम को सेक लेंगे, अब हम इसको फिर से पलटेंगे, उत्पम हमारा अच्छे से सिग गया है, तो अब हम इसको पैन से बाहर निकालते हैं, इस पैचुला की सहायता से इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे, ये देखिए आप उत्प तरिके से उत्पम बनाने के लिए हम बैटर में सारी वेजटेबLES को मिलाएंगे, अब हम इसमें नमक तळ लेंगे, मैंने नमक पहले भी डाला था, इसलिए नमक हम थोड़ा से डालेंगे, मैं जब भी घर में उत्पम बनाती हूँ, तो मैं इसी तरीके से उत्मम बनाती अब हम तबे के उपर एक चमच तेल को इस तरीके से फैलाएंगे अब हमारा अच्छे से घरम हो गया है अब हम तबे के उपर बैटर डालेंगे तो मैंने एक चमच बैटर लिया है बैटर को तबे के उपर इस तरीके से डालेंगे डाल कर हम थोड़ा सा फैल आ देंगे उत्पम हलका मोटा होता है इसलिए मैं यहाँ पर मोटा ही बना रही हूँ और थोड़ा सा तेल हम उपर इस तरीके से डालेंगे आप यहाँ देख रहे होगे कि उत्पम के sides का color change हो गया है जब उत्पम के साइट का color change होने लगता है तो आप समझ जाईए कि उत्पम आपका सिखने लगा है आप यहां देख सकते हैं कि उत्पम के साइट का color change हो गया है इसका मतलब है यह हमारा सिख गया है तो अब हम इसको पलटेंगे एक स्पैचुला की साहयता से उत्पम को हम इस तरीके से पलटेंगे यह देखिए आप यहां देख रहे होंगे कितनी अच्छे से उत्पम हमारा सिख गया है अब हम उत्पम को नीचे साइट से भी चेक कर लेते हैं ये देखिए आप दूसरी तरब भी उत्पम हुमारा अच्छे से सिग गया है तो आप हम इसको तबे से बाहर निकालते हैं एक प्लेट में हम इसको निकालेंगे ये देखिए आप ये मेरा पहला उत्पम है ये दूसरा उत्पम है तो अनोही एकदम अच्छे बने हैं और दे अगर आपको मेरे उत्पम की रेस्पी अच्छी लगे तो रेस्पी को लाइक और मेरे चरल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू